वेल्कम टू माई चैनल स्रे शोल्यूशन में आपका श्वागत है मैं आज आपको दो जो मुझे मेल मिले थे वो दो मेल की फाइल डिस्क्रिप्ट करके दिखाऊंगा जो एक बंदा स्काई डिजाइन यादव से मुझे फाइल भेजी थी स्काई डिजाइन यादव और एक फाइल मुझे भेजी थी लेवी नोने यह इसका यहाँ पर मैंने दो स्क्रिंशोट लेकर उसका डिस्क्रिप्ट किया हुआ है यहाँ पर तो यह दोनों को मैंने स्क्रिंशोट ले लि तो मैं उसकी एक NBS file है और एक MKOS file है जो इंस्क्रिप्ट हो चुकी है यहाँ पर NBS में और यह font file और यह चबीजी file दो file ही और यह मुझे यहाँ पर ready me file दी है और यहां पर M-K-O-S फाइल इंस्क्रिप्टेट फाइल बेजी है मैं जह इमेल में यह फाइल भी लिए तो मैंने उसके स्क्रिंसोट भी यहां पर ले लिया है तो मैं आपको बताता हूं कि आप इसको डिस्क्रिप्ट कैसे कर सकेंगे अपनी फाइल जो भी दोनों है और न्यू परन्तु और एक खास बत कि आप अपना नेट पहले चालू कर लीजी अब अगर नेट नहीं है तो अपना नेट कनेक करके रखिए यहां पर देखिए डिस्क्रिप्टर यहां पर है और आपनी यह डिस्क्रिप्टर ट्राइग किया भी होगा परन्तु यह नए अपडेट ह तो प्लीज मैं इस डिस्क्रिप्टर की लिंक नीचे दे दूंगा तो आप वहाई से भी डाउनलोड कर सकते हैं और ऑफिसल साइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं कोई बात नहीं है यहां पर यह कर देना है तो आपने इमिसोफ्ट डिस्क्रिप्टर डाउनलोड करके ट्रा कर लेना और मैं इसकी link description में भी दे दूंगा यहाँ पर मैं पहले यहाँ पर clear object कर देता हूं और यह मेरी दोनों फाइल इसमें है तो मैं इसको open करके restore size में कर लेता हूं और इसको यहाँ पर add कर देता हूं add folder देके desktop पर descriptor की file यहाँ पर है मेरे पास तो मैं दोनों folder को एक साथ ही description कर दूंगा ज्यादा time मेरा भी ना बगड़े और जो वीवर से उसका भी time lost ना हो मैं यहाँ पर descriptor file को select करके ok कर देता हूं और दोनों file descriptive के folder में मैंने रखी NBS और MQS तो यहाँ से ही वह directly descriptive हो जाएगी यहाँ पर देखना भी जो मेरा उसका thumbnail preview हो directly descriptive करने के बाद ही और direct वाज जाएगा तो यहाँ पर मैं descriptive दे दिया है तो देखो यहाँ पर उसका thumbnail भी view हो गया है जो भी उसकी फाइल थी हो और यहाँ पर देखो file उसका location आ गया फिक्ट्र और बाद में descriptive हो गई और उसका भी location आ गया NBS से font में descriptive हो गई और यह file JBG में से NBSC JBG में से JBG में गणवाट हो गई और यह डिस्क्रिप्टेट डिस्क्रिप्टेट यह मुझे for sample मेरे mail में file मिले था मेरे को तो मैंने ओ फाइल का यह distributor करके दिखाया और यह भी बहुत easily है तो आप image software जो यह image software है उसका descriptor download करके इसको आप अपनी file distribute कर सकते हैं और एक बात खास जो आपने version पहले download किया था वो 1.0.01 था और अभी इसका latest version आ गया है 1.0.03 यानि कि यह latest version है और इससे आपके file descript हो जाएगी खास करके levy no and sky designs best of luck for this and मैं आपको यह description file दिखा देता हूं यह पर anybs और यह मैं restore maximize कर लेता हूं यह font file यह उसके font completely open हो गए और यह जो anybs की inscripted file है उसके उपर ही हमारी description file भी आ गई यहां पर और इसको भी मैं open करके दिखाऊंगा ठीक है यहां पर तो आप कम्प्लेटली यह इसकी file open हो गई यहां पर इसको मैं close कर देता हूं और बाद में यह दूसरी file आप देखो ले जो जो भी है यह mqc और यह इसका distribute profile ठीक है तो यहां यह completely description हो गई है ठीक है तो आप ऐसे इसकी file description कर सकते हैं सारे कोई में यह work नहीं करता मुझे भी बता हो और आपको भी पता होगा कोई के लोग कहते की काम नहीं कर रहा है काम नहीं कर रहा है अगर काम नहीं कर रहा है तो एक काम करो मैंने मेरे कमेंट में जो आगे वाले वीडियो है उसमें मेरा email लेटिस्ट दिया हो हम मुझे को आप फाइल को mail भी कर सकते हैं मैं आपकी जो भी फाइल है जो आप बेचते हों उस पर वर्क करके उसको डिस्क्रिप्ट करने की ट्राई करता हूं मेरे से बनती अच्छे से अच्छे में ट्राई करता हूं कि आपको आपका डेटा वापस मिल से तो प्लीज मुझे आप मेरे mail पर बेच सकते हैं और मैं इ मैं काम करता हूं पर ये वर्क करने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है तो उसके लिए स्टोरी बट मेरे से हो सके जल्दी आपको उसके इस एस एसके सॉलूशन दूगा ऑंदे स्पोर्ट सॉलूशन दूगा तो उसके लिए शौरी और यह आप दोनों जो है लेविनों SKY DESIGN वसको वाल बेस्ट फर इस दिस्क्रिप्ट